नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे चैनल बिहारी नान्स्टॉप नियूज में तो चलिए बिहार की 10 प्रमुख बड़ी ख़बरों की बारे में जानते हैं तो ख़बरों की और रूख करने से पहले एक नजर हेडलाइन्स पर बिहार में इलक्टिसियन फीटर, इलक्टोनिक मेकैनिक, डीजल मेकैनिक वेल्डर या अनिकिसी ट्रेड से आइटियाई करने वालों के लिए बड़ी खुसकबरी है बिहार के सभी सरकारी आइटियाई का सर्टिफिकेट अब देश भर में मायन होगा केंदर सरकार ने NCFTY को मायनता दे दी है इससे इस्टुडेंट्स को काफी भायदा होगा बिहार के सभी 149 सरकारी आइटियाई को केंदर सरकार से मायननता दे दी गई है बिहार सरकार के स्रम संकसाधन विभाग के मंत्री जिवेष कुमार ने कहा कि अब जो भी चात्र बिहार के इन कॉलेजों से पास होंगे उनकी डिग्री को मानिता देश भर में होगी उन्होंने आगे कहा कि 26,904 चात्र चात्राओं को एक समान डिग्री मिलेगी इसका फायदा चात्रों को देश और बिदोसों में मिलेगा चात्रों को ओन जोब ट्रेनिंग दिलवा कर रोजगार के अवसर उपलब्द कराने और बरतमान बाजार मांग के अनुरूप अनलोकप्रिय व्यवसाय सुरूप किया जाएगा मंत्री ने कहा कि 9 जीलों में एक एक अधागिक प्रसिचन संक्स्थान की गई है इन 9 संक्स्थानों में 5 बहन तयार हो चुका है इन यूजना के अंतरगत सभी ITI के कुसल प्रवंधन के प्रावधान के अनुरूप संक्स्थान प्रवंधन समेथी का कठन भी किया गया है बिहार बोड की मैट्रिक परिक्चा के चौथे दिन अंग्रेजी की परिक्चा के दौरान SDO Z हसन ने परिक्चा के इनर का निरिक्चन किया तब इस फर्जी वाड़े का पता चला फिलाल फर्जी परिक्चाती को त्रिवेनी गंज पुलिस के हवाले किया गया है वहीं जिस चात्रा के बदले परिक्चा में बैटी थी उस चात्रा को भी निस्कासित कर दिया गया है बिहार पंचायत चुनाओ की तैयारी जोरो पर है लेकिन चुनाओ से ठीक पहले सेकडो मुख्या के लिए बुरी खबर है दरसल नितीज कुमार ने एक बड़ा निर्ने लिया है बिहार के पंचायती राज विभाग के अनुसार नल जल योजना का कार पूरा नहीं करने वाले मुख्या और वाड सदस्यों पर कारवाई की जाएगी ऐसे में जिन पंचायतों में काम अधोरा है उन पंचायतों के जन प्रतिनिधियों को अगले पंचायत चुनाव लड़ने में कठीनाई हो सकती है पंचायती राज विभाग इसकी सूची बना रहा है कि किन-किन जीलों के मुख्या और वाड सदस्यों ने इस काम को नहीं कराया है इस बार उनके पंचायत चुनाव लड़ने पर रोक लग जाएगी पंचायती राज विभाग के अपर मुख्य सचीव अमरित लाल मिना ने कहा कि पैसा मुख्या के पास जाता है और उने ही वाड क्रियानवन एवंग प्रबंधन समीती से काम कराना है योजना पूरी नहीं होने पर मुख्या और वाड सदस दोनों जिम्मेदार माने जाएंगे लंबित वाडो वाले जिम्मेदार मुख्या की संख्या करीब 400 है उन्होंने सभी DM को पत्र लिखर जिन मामलों में FIR दर्ज हुए है उनमें जल्द गिरफतारी करवाने का निर्देश दिया है कई मामलों में संख्यदक और वाड सदस्यों की मिली भगत से रासी गवन किये जाने का मामला उजागर होने की बात कही जा रही है डियम ने निर्देश दिया है कि जिन मामलों में प्राथमी के दर्ज हुए है उन सभी में अभी उक्तोक की गिरफतारी सुनिश्चित करे बिहार के मुख्यमंतरी नितीस कुमा ने प्रादान मंतरी नरेंदर मोधी से देश बर में बिजली का दाम एक रखने के मांग की है सनिवार को निती आयो के बैठक में मुख्यमंतरी ने वन निसन वन रेट के मांग की है इस मीटिंग में मुख मंतरी ने कहा कि बिजली के छेतर में बिहार ने कई काम सुरू किये हर घर बिजली पहुचाने की योजना बनाई और सभी लोगों तक बिजली पहुचा दी गई है मुईक मंत्रे ने कहा कि हर घर बिजली पहुचाने में केंदर सरकार को भी काफी मदद मिली है उन्होंने कहा कि साल 2018 के अक्टूबर महिने में हर घर बिजली पहुचा दिया गया उन्होंने कहा कि बिहार में NDA को साल 2005 में काम करने का अवसर मिला उस समय बिजली की खपत 700 मेग लेकिन 2020 में जुन महिने तक बिजली की खपत 5932 मेगावट तक पहुंच गई है नितीज कुमान ने कहा कि बिहार सरकार 5000 करोड से भी ज़्यादा का अनुदान लोगों को देती है बिहार के लोगों को कम से कम कीमत पर बिजली पहुचाने की कोशिस की जा रही है बिहार सरकार ने प्रिपेट स्मार्ट मिटर लगाना सुरू कर दिया है अब केंदर सरकार भी इसे लागो कर रही है इसके कारण बिजली का दुरुपयोग अब नहीं होगा बिजली का दुरुपयोग होने से परियावरन पर भी संकट उत्पन होता है इसलिए सुरू से ही बिहार में प्रिपेड स्मार्ट मिटर की बात कही है सीम ने कहा कि केंदर सरकार के प्लांटों के माध्दम से अलग-अलग राज्यों में बिजली दी जाती है उसका रेट भी अलग-अलग होता है इसलिए एक निती बननी चाहिए यानि कि पूरे देश में वन निशन वन रेट होना चाहिए बिहार को बिजली काफी महंगी मिलती है जिससे लोगों को राज सरकार के ओर से जादा अनुदान देना परता है पूरे देश के लिए एक निती कर दी जाए तो ये अच्छा होगा मुईक सचीव के निर्देश पर ओवरलोडिंग और बिसेश मास्क जांच अभियान की सुरुवात की गई जिला पताधिकारी के टीम दोवारा सभी 38 जिलों में यहाँ अभियान चलाया गया इस बात की जानकरी परिवहन सचीव संजै कुमार अगरवाल ने दी उन्होंने बताया कि बिना मास्क लगाए बस और आटो में यात्रा करने पर कंड़क्टर ड्राइवर और यात्रियों पर कारवाई की जाएगी वहीं ओवरलोडिंग किये जाने पर वाहन मालिकों पर कारवाई की जाएगी आज नियामों का उलंगन करने पर कुल 563 लोगों पर कारवाई की गई कोरोना संकरमन से बच्चाव को लेकर मास्क लगाने के अपिल की गई और मास्क लगाने के फायदे भी बताये गए परिबहन सचेव संजेकुमार अगरवाल ने बताया कि अभी कोरोना का खत्रा कम नहीं हुआ है इसलिए हमें सचेत रहने की जरूरत है कई राज्जों में तो फिर से कोरोना के केस सामने आ रहे हैं इसलिए यात्रा करते समय मास्क जरूर पहने और भीडभार वाले जगहों पर विसेश ध्यान रखे उन्होंने बताया कि बस और ओटो में छमता से अधिक यात्रियों को लेकर वाहनों का परिचालन करने वाले वाहन मालिकों पर कारवाई की जाएगी उनसे जुर्माना लिया जाएगा एवंग परमिट रद करने की भी कारवाई की जाएगी बस और ओटो में ओवरलोडिंग के विरूद लगातार सधन जांच अभियान चलाया जाएगा ओवरलोडिंग वाहनों को परिचालन किया जाना सड़क सुरक्षा नियम एवंग वोटर वाहन अधिनयम का उलंगन करना है इससे सड़क दुरगटना की संभावना बढ़ जाती है बिहार की सितामणी में भी बड़े पैमाने पर रैपिट एंटीजन टेस्ट के आकणों में फरजिवाड़ा हुआ है जिले के तीन प्रकंडों के स्वास्त केंदर में 30,000 लोगों के मोबाइल नमबर फरजी मिले हैं जिनके मोबाइल नमबर की जगह 000 और 111 लिखा है स्वास्त विभाग ने कोरोना जाच के नाम पर बड़े पैमाने पर घोटाला किया है स्वास्त विभाग द्वारा कोरोना जाच के फरजी आकड़े भी उपलब्द कराये गये हैं स्वास्थ विभा के सीविल सर्जन राकेश चंद्र सहाय वर्मा अपने घोटाले पर अपनी पीट थप थपाते रहे बगेर जाच के ही कोरोना जाच के नाम पर बड़े बड़े आकड़े जीले में उपलब्धी के तौर पर दिखाये गए सितामणी के तीन प्रकंड रूनी सैदपूर, डुमरा, रीगा स्वास्थ केंद्रों से जो दस्तावेज हाथ लगे हैं उसमें 30,000 लोगों के नाम से फरजी मोबाइल नंबर मिले हैं मोबाइल नंबर के लिस्ट में नंबर की जगह 0000 और 111 अंकित है बीजेपी क्रीडा प्रकोष्ट के ओर से राजधानी के पठली पुत्र इस्पूर्ट्स कॉम्पलेक्स में दो दिवसे स्वारगिया रामदे मातो महिला पुरुस तायकांडो पर्तियोगता की सुरुवात की गई तायकंडो परतियोगता का उद्गाटन बिहार सरकार के खेल मंत्री अलोक रंजन जहां और खनन एवंग भूतत्व मंत्री जनक राम ने संयुक तुरूप से किया इस अवसर पर क्रीडा प्रकोष्ट के अधिकारी द्वारा सम्मानित अतितियों को पुस्प गुच सौल एवं मुमेंटो देकर सम्मानित किया गया खिलाडियों को सम्मोदित करते हुए मुईक अतिती सूबे के खेल मंत्री अलोक रंजन जहां ने कहा कि अनुसासन का प्रथम पाट साला खेल के मैदान में ही देखने को मिलता है उन्होंने कहा कि भाजपा क्रिणा प्रकोष्ट समय समय पर विविन खेल कायर करमों का आयजन पर खिलाडियों के हीद में अच्छा कायर करते रहेगा उन्होंने ये भरोसा दिलाया कि मुझसे जो भी खिलाडियों के हक के लिए उचित होगा मैं सुनिशित करने का प्रयास करूंगा बतोर विशिष्ट अतिती बिहार सरकार के खनन एवंग भुतत्त्यु मंत्री जनक राम ने क्रिडा प्रकोष्ट के पदर्दीकारियों को प्र आलाइन नमांकन पत्र भरने की आजादी दी गए थी लेकिन उस नमांकन पत्र को प्रिंट आउट करके ऑफलाइन जमा करने की भी अनिवारिजिता थी ठीक इसी तरह का आदेश राज निर्वाशन आयोग द्वारा बिहार पंचायत चुनाओं में भी दिया जा सकता है इस डियम को निर्वाशन आयोग द्वारा अधिसुचना जारी होने के बाद उसके पोर्टल पर नमांकन फॉर्म जारी किया जाएगा और उस तरह तारिक तक ही कारिसिल रहेगी इस दोरान उनलाइन नमांकन करने वाले प्रत्यासिय का पत्र सीधे पटना कारियाले पहुंचे जहां से सम्मंदित जिला को भेजा जाएगा जिला से सम्मंदित प्रकंड कारियाले को ओनलाइन भेजा जाएगा जनता के दर्बार में मुहिकमंत्री कायरकरम एक बाद फिर से सुरू हो रहा है इस पर मुहिकमंत्री नितीज कुमार जिलो से आने वाले लोगों से मुहिकम संब्स नित्यकंपार में विधान सभाह से इसकी तेऎर चीаюсь हो गई ए उम्मीद की जारी की जब से कोरोणा का ठीका आम लोगों को शुरू हो जाएगा उसके तुरंद बात जनता दरबार में मुख्यमंत्री कारिकरम सुरू कर दिया जाएगा मुख्यमंत्री नितीजकुमार ने सुम्बार को विदानसभाज्दित अपने कक्च में पत्रकारों से बात्चित में यहां जानकारी दी उन्होंने बताया कि कोरोना का संकट नहीं होता तो इससे पहले ही शुरू कर दिया जाता लेकिन अब टीकाकरन शुरू हुआ है अगले एक से दो महिने में आम लोगों को भी टीका दिया जाना लगेगा इसके बाद जंता दर पाल समेत दिन डाक करीमियों के खिलाप मांजी थाने में प्रातमी की दर्ज कराई गई है डागर में घोटाली की खबर से उपभोगता अस्चर चकित हैं और सभी अपने अपने खाते की जाच कराने के लिए सनिवार को डागर पहुचे इसे बिच लिंक फेल होने का बहान बनाकर डागर के कर्मचारी वह पताधिकारी फरार हो गए दिन बर डागर बंद रहा तो आज की सुर्कियों में बस इतना है बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथी साथ अपने दोस्तों रिष्तेदारों में सेर जरूर करें धन इन बाद